प्रोग्राम देख रहा है सारी दर्शकांद मैं आप तार शेयर परी बहुत वस्वागत करदां अधे डॉक्टर हरजीत सिंग पटी एमस तों साधे नाड जुड़े ने दिली इंडिया तों ओना दिनाड सी गलबात करांगे अधे जेड़ी गलबात देविच असी पहले आप लेकिन जड़ी होनों सी गल ना देणाड करांगे पार्ती मेडिकल सिस्टम जिते बहुत सारे डॉक्टर्स देनाड बड़ा माड़ा वेवहार है जिड़ा कई जगह देख हो रहे हैं कई जगह देख देख बड़ी जड़ी आओ वाइलेंट तरीके देनाड उनादे प अगर कोई लोग साड़ी मदद करन देविच लगे हैं ने ता ओहो डॉक्टर लोक ने जिनने पेरे मेडिकल्स है गया जिननावी स्टाफ है गा ओ सारे फ्रांट लाइन देते ऐस समित होड़ेली लड़ रहे हैं साड़ कोड़ फाज बेशा का हर मुल्क देब कोड़ बहु जरूरत नहीं है अज टैंक तो पांदी जरूरत नहीं है अज जिस चीदी जरूरत है ओस चीज़ दे नाड़ ओ सिर्फ प्रकोशन रखन दे नाड़ थोड़ा जड़ा बिचा हो सकता है तो मेडिकल सिस्टम है जड़ा जिस तरह डॉक्टर हरजीत और ने क्या कि बहुत अजिए लोग आप मारी आण लड़ रहे है जिस तरह वाकिन पेशन होंदे सी पहला ओ चाहे कैंसर देहागा चाहे कोई डेप्टिक पेशेंट है कोई है पेटेंशन दा पेशेंट है जा कोई आम जड़ी अपरेशन होंदे सी की ओ सारा कुछ नालो नाल स्थेर चल रहे है इदे बार भी जड़ी गलबाता सी दोस्तो आओ अनादा स्वाक्त कर देयां डाट साब बात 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 स्वाक्त आशो देविच थेंक यू जड़ी जिस तरह तुसी आपने एक प्रोग्राम देविच पहले ज़िच आपने गल़ कीती सी भी यू आर नाट हैपी विद अप स्वारिकल सिस्टम राइट सो अग जेक्ट ली तो अड़ा की मतलब है मतलब की होना चाहिएदा है वोड यू सिज़ेस्टिंग अट इस पॉंट पहला था इंडिया नू अट लीस्ट एक अपना जड़ा पब्लिक हेल्थ केर दा जड़ा इंफरास्ट्रक्चर है ओनू इन हजारा किलोमीटर हान जातुर के लोग जो हहां सबस्टारा वstep पहुंच दिया है हजारा हजारा किलोमीटर ट्रावल करके आखिर उन्हानने की गल्ती की ते हैंसारा किलोमीटर ट्रैवल कारने ओट ऑरो फझे तामी कि ते जाके सड़कां ठीड़ दी हम अचार साल दी्श इसे प्रमवेशाइब करने निए और यह सप्रीन हो पर सब्सक्राइब कोशिष करें देखें हो सब्सक्राइब करें क्योंकि अगर आपका कहिए रेडियो लॉजिकल रेडियो लॉजी जैसे इमिजिंग सर्विसेज हैं मतलब अल्ट्रा साउंड एक सरे यह ता मिलना ही मिलना चाहिए इन फेक्ट सीटीज कैन भी एक सीएसी लेवल मतलब जो कम्मिनिटी हेल्थ सेंटर होंदा है जो के एक लख दी पॉपुलेशन पे होंदा है उते ही एविलेबल करा देना चाहिए फिर इमिजिंग तो बाद लैब दी फैसिलिटीज अगर सुनू होना आजएदी डेट वेच एक अगर तुसीं ब्लड काउंट कराना है जा लीवर्ट फंक्शन टेस्ट किड्नी फंक्शन टेस्ट इन जे में फिजीशन है, सर्जन है, गाइनकोलोजिस्ट है, पिडियाट्रिशन है, ये सारे स्पेशलिस्ट जो है, ये सुनू CSE, CSE जो के एक लाख दी पॉपुलेशन ते हो दिया, उत्थी एविलेबल हो जना चाहिएदा, ते एक डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर 30,000 दी होने चाहिएदे है, लेकिन उत्थे कोई स्पेशलिस्ट नहीं है, स्पेशलिस्ट क्यों नहीं है, क्योंकि फैसलिटीज नहीं है, कला स्पेशलिस्ट होते बैके की करेगा, ताइस करके, और ते हो फैसलिटीज कि में होनगे, फैसलिटीज होनगे, इन्वेस्टमेंट दिन क्योंकि ये थे प्रायवेट केटर नम बहुँ ज्यादा बड़ावा दिता जानदा हें छिल्सक्रशां पार नम उस अहीं ऊसरी कॉर्परेट होड़ कर साथे भी इन क universal, क्योंकि अगर टैनार eff길ित कर सेपार की लिए जी जसा सहां गरीब आदमें उन्हों एटलीस पब्लिक सेक्टर वेचे क्वालिटी हेल्थ केर जो है वो एविलेबल होना चाहिदा है लेकिन इस टाइम ते एदे बारे कोई त्यान नहीं देता जांदा थे बिलकुल इनू इनू बिलकुल मतलब इंटेंशनली डिट्रियेट कीता जांदा है जी अब लड़ा कर दे कर दे मैं एक न्यूज थोड़ी अपडेट कर दे हैं होने होने जड़ा एक नोटिफिकेशन आया हुए है अभी अंटारियो कनेड़ा दे विच जड़े टोटल केसे ने हो 14,000 हो गए या ते नमे केस जड़े ओ दे विच चारसो चैतर नमे एड हो गया तोटल डेंस ने जड़ियां नी डेंस ने जड़ियां हो ए फॉन दा अपडेट है या जी टाक साब प्रीज इंडिया दे प्लैनिंग कमिशन है जो पॉलिसी बनोदा है प्लैनिक बनोदा है उने पिछले साल तो ही कहना शुरू करता सी का कि पब्लिक हेल्थ केर एक शिंकिंग शिप है अपना फ्यूचर है और प्राइवेट हेल्स केरी है और इंशॉरेंस बेस मॉडल यह है और आईशमान भारत टाइप आफ हेल्स केरी है मैं बिल्कुल थोड़ी इस गल नो समझ रहे हैं अगर आसी गल करिये मजूद आहलात ना दी नो डाउट भी ऐसा में जड़ी पबलिक हेल्थ सिस्टम है किसे भी मुल्क दा ओएसा में रीड दी हडी है क्योंकि सारा स्ट्रक्चर ऐसा में साड़ा जो दारों दार ऐसा में मेडिकल सिस्टम दे खड़ा है जिस तरह में शुरू देविच ओपनेग दे विचे जेकर की तसी भी कई था दे पार दे विच बाकी था देखो डॉक्टर नो आज पूजय जा रहे है ठीक है पैरे मेडिक लोक डॉक्टर्स नो करांदे विच बढ़नी दे रहे अगरोंड़ा ने कोई प्रॉपर्टी रेंट आउट की ती हुई सिखी ए चीजा क्यों हो रही है अनपड़ता दी कमिया मतलब कि कित्छे कोई कमी रही सरकार दी कमिया की गल्ल्या अवेर्नेस नहीं है लोका नो लोक बजाना हो एक्स्ट्रा कॉशियस हो जान्दे मतलब हर चीज नो फिर एस तरीकर ना वेव कर दे के पता नहीं हो न अगर बुमारी के में होनी यह दा इनननो पता नहीं है तो हेल्थ केर वरकर्स नो जड़े हेल्थ केर वरकर्स उनना नो ओक एक इंफेक्शन दा सोर्स समझ दे हैं क्योंकि मीडिया भी वाट्सएपग्रूप्स ते भी इसी चीज़ फिलाई जाँ दिया कि इनए डॉक्टरा नों इन्फेक्शन हो गया इन्य हॉस्पिटर्स एंफेक्शन हो गया तो और बाक्य चीजह नहीं दास दे कि डॉक्टरां को ले पीपीज नहीं है एस करके सब्सक्राइब निस्टेंसिंग अगर हो प्रापर एक प्रापर सोशल डिस्टेंसिंग हो माश्क हैंड वॉशिंग अनौ पर पेशन रहे हैं तब फेर इंफेक्शन दा रिस्क बराबर ही है कर दो नहीं कर रहे तो फेरता हुना वैसे भी हो जाना तो नहीं हो दाइए इंफ्एक्शन हमेशा इग्णॉरेंस दी वजाना होता है लेकिन उदे लिए जरूरत है कि लोग का तक प्रॉपर अवेरनेस फेलाई जावे लोग का तक पहुंचा जावे इस पीज़ा अच्छा तुसी गल कीती सी चलो क्योंकि एदिना रिलेटर मेरे को कई और भी स्वाल ने पर मैं एक सब तो पहला तुसी उन क्योंकि गल कीती है भी प्रॉपर जड़ी है अक्यूबमेट दी है न कई थांदे उत्ते में देखे अभी बड़ी हो मुश्कुल जा रही हैं जिस अगर मैं गल गणरा पंजाब दी तर पंजाद जली सब तो पहला जड़ा पर टेस्ट होया नर्सें बनो कीता गया पर टेरा रिजंदर होस्पिटल दे विच कीता गया बाद हेविच विच्वस्या की नहीं काल होई सरकार ने कीती ओ वो दैबारे कोई एड़ में गया नही है अब यह ता वैसे देखो पीपी इस ता हमेशा तो ही कदे पिछले दो तेन मीने तो देख रहे हैं गौवर्मेंट दी कोई बहुत प्रायर्टी नहीं रही शुरू बेचे प्रोटेस्ट होए है ता प्रायर्टी बेच आये है सरकार ने देवारे त्यान देना शुरू किता है ते पीपी पूरे वर्ल्ड बेच यह शॉटेज है क्योंकि कदे इन्फेक्शन्स नूं कदे इनना सीरियसली नहीं लिया गया नहीं लिया गया हमेशा यही सोचे गया कि जड़े क्रॉनिक डिसीज़ें उनना नहीं टैकल कर दे रहो कदे इस तरीके ना human to human ट्रांसफर व ने प्रोटेस्ट करने शुरू किते ता फिर सरकार ने थोड़ा होश फड़या इन्फेक्ट पीपी दी manufacturing दी जड़ी association है उनना ने भी कहा कि सानू पंच हाफते होगे सरकार नों कहन दे होए भी असी बना सकते हैं पीपी सानू ओर दे दो ओर तक नहीं दे रहे से फिर असी इस वाइरस नों लेके पहला बहुत जादा सीरियस नहीं सी ते ओँ यह कह रही सी के बहुत के अगर आसी होनतों ही एक्ट करना शुरू कर दा पैनिक क्रियेट होएगा ता मतलब यह उनना दे एक misconception सीगा के जे आसी पहला एक्ट कर लांगे ता हो पैनिक क्रियेट होएगा इस दा विल्कुल नहीं होंदा तुसी अगर टाइमली एक्ट कर लो तो उसी होर बद्या तरीके ना उननों कंट्रोल कर साथें डिसीज नों रादर देन के उननों के पैनिक क्रियेट होएगा लेकिन होनता फिर भी कंपेरिटिबली सरकार ने काफी बैटर तरीके ना मतलब पीपीज जे इशू नों सॉल्फ कर रही है ते काफी लोका तक जो है जो काफी डॉक्टर्स तक पीपीज पहुंच रहे हैं जस तरह एम्स थोड़ा अपना हॉस्पिटल है अगर मां हूँ थे वेंटीलेटर दीकल करां क्योंकि एता एक देश ता मुलक दा बड़ा अगर में इस ता मित बाई जुक्ट बड़ा में काफी तुसी नूं नों नॉं नूमबर नहीं पता है लेकिन हां एम्स दे वेच काफी सारे आइस यू जने वेंटीवें आइस ता मितलेटर स्ता मितलब अएम्स दे वेच्ट एडिक एड़ेश ने दिए वज्शने जो फिर देख सकता है और एक एक शॉस्पीटल और उन्ना पर देख साथा लिक्न होनगी एक डेका आया सीखा निती आयोग ने एक मीटिंग की सीगी विटिंग विच पता चलिया सीखा कि पच्ची तो दी हजार वेंटी लिटर जो है वह खराब प्या है जुरूरत पई नहीं तब पता नहीं कादे खराब पाए या किसे नूँ पता भी निसे ओदे बारे वह दे विच्छो ऐसा भी है कि बहुत सारे उना दे पार्ट्स जो है ओन इंपोर्ट करने पहनगे तब वेंटी लेटर से पार्ट एक्सपोर्ट कर ली सारे देशाने बैन है दूसरी चीज उनना नूं इंडिया दे वैच्छी उनन डेवलप उनूं मैनूफेक्चर कीता जावे जा रिपेर कीता जावे ओधी हजे इन्नी फैसिलिटी डेवलप नहीं कीती गई ता एक क्राइसिस दे उपर दी क्राइसिस एक खोर पै गया है अगर एस क्राइसिस न मतलब इस टाइम ते वेंटी लेटर सा मतलब वो एक्स्ट्रीम फॉर्म एक्स्ट्रीम सौर्ट ओफ ट्रीटमेंट है वो दू पहला आईसियू बेड्स ता इश्यू होंदा है और इंडिया दे बैच सिर्फ दो या तैन वैड है आईसियू दे एक लख पॉपुलिशन ते जब के यह बहुत ज्यादा होने चाहिए दिया लेकिन साथे खोड़े ओ भी नहीं है वो ते अलावा अजर तुसी बैड़ दी रेशो इन्हीं काटा है कि ज्यादा तर पेशेंट एक एक पेशेंट एक एक बैड़ते पहला चार चार पंच-पंच मरीज होंदे ही लेकिन हो तो बाद फिर वेंटी लेटर्स दा काम हो दा क्योंकि वेंटी लेटर्स नो अपरेट करने वाले भी स्पेशलिस्ट होंदे है ओ भी उन्ना दी भी अपने कोले कमी है ता ये अपने आप एच्छी है कॉंप्लिकेटर सिच्वेशन है एल्थ केर भी अच्छा एक चीजी होर किसे नूँ बलड प्रैश्य दी प्राउलम है गिया किसे नूँँ शूगर दी प्रा बॉडम है जा कोई होर प्रॉलम ही जा कोई ब्लादाय रहे गाने कोई कि आज एक पैनने या जा कोई रीड़ दी ओड़ी कोई भी बमारी है पर treatment नहीं मिल रहा है including मतलब ऐसे ऐसी problem जियंक डैलेसिस दी लोड है हुँ डैलेसिस दे भी रिफिउस हो रहा है ऐसी पेसेंट जदके डैलेसिस दे लिए रिफ्यूस करने मतलब है के सिधा सिधा मतलब मडर करने लिगा लें उनना ची जनों फीर एक फिर कैंसर थे पेशन्ट है उन्हादी कीमो थेरपीज रेडियो थेरपीज स्टॉप थी ओधे अलावा फिर आपा सोचिए के शुगर है अगर शुगर आप बहुत जादा अनकंट्रोल्ड है बीपी है जा इंफेक्ट अगर इंफेक्ट किसे पेशन्ट नो अगर जिमें गैस्ट् पर इनना लॉस हो गया उनना नो सिनकोपी मतलब फेंटरनेस तक दी प्रॉब्लम आगी तो वही बहुत बड़ा इशु है लेकिन उन्हों हज तक भी टैकल नहीं कीता जा रहा सी ते सारे हॉस्पिटल्स नो सिर्फ कोवीड पेश्ट है कोवीड हॉस्पिटल बनाता सी है को लेकिन फोन जाकर एक ठेली मेंडिसिन दा थोड़ा system शुरू किता है वह इंगिनुच किल फेखर ने अपनी तरफ बहुत एफट्स ला रहे हैं लेकिन हजे भी ओहो देशते हर इंसान हर मरीज तक पहुंच रहा हुएगा यह हजे डिफिकल्ट है अच्छे जड़ी अप्रेशन ने तो कि ऑन एबरेज पहला जड़ी जिस तरह एम्स वरगा हॉस्पिटल है राइट एक वड़ा ह हॉस्पिटल है तुसी बहुत सारे अप्रेशन आम देना दिविच करते होंगे की अजवी जड़ी ऑप्रेशन दा रहे है ओही है जा फिर कि इंद ने बहुत ज़्यादे कट ही है नहीं होन ता इलेक्टिव जड़े प्रोस प्रोसीजर से मला इलेक्टिव दा मतलब हुंद तो बहुत बड़ी तो इसलिए बेटर है के गोड़े ऑप्रेंड है थोड़ी दो होर जो है वेट कर लेँए जावरी थोड़ी थोड़ा सेफ हो जाना हॉस्पिटल फिर ओपरेशन दी देट दबारा देती जाएगा अच्छा की वाक इन पेशेंट नो हॉस्पिटल ले रहे है या नहीं वाक इन नहीं है बिल्कुल जिड़ा सीरियस पेशेंट है सिर्फ उनू ले आ जाएगा स्क्रीनिंग हुन दी है पहला ते सिवियरिटी देखी जाएगा अगर सिवियरिटी है सीरियस पेशेंट है ता ले आ जाएगा सीरियस ता चाहे नौन कोविड भी होवे उनू भी ले आ जाएगा लेकिन उहों सिर्फ डिसीजन ले आ जाएगा कोई रिसर्च चल रही है करोना पेशन्स दे वैक्सीन बारे है वैक्सीन नो लेके ता हजे ऐसी कोई रिसर्च नहीं है बाकी होर ट्रीटमेंट मोडलेटी इस में जड़े ऑलरी पहला तो भी चैक कीते गया जिमें क्या अपड़ा हो गया प्लाजमा थेरपी हो गया जांफिर है ऐसी क्वर्ष किया प्रणांट माय काई प्रणाउ्स पार आपका फ्रहप्रमान ब्रहीं क्वान ब्रस नाषे प्रणांस एंप उन मेसे बाड़ा ट्रॉब। पर इदे नाड़ जो अमेरिका दोगे स्टड़ी सामने ही है एदे नाड़ जड़ी डेथ रेट हो तक्रीवन 27 प्रसेंट ज्यादे सी नहीं होता है एदा एदा एक बहुत किड़ा बुरा साइड एफेक्ट है वो यह है कि हार्ट दी रिदम नूँ चेंज कर दिंदी है अगर कोई पहला तो ही कारडियक दे रिस्क ते होवे ता उनना दे बैच्चे है जादा डेंजरस हो सकती है खासकर अगर तोसी जोड़ के कहा गया के लेता जावे ओदे नालता फेर एदे इंडिया दे बैच्टा पहला तो ही जो मेडिकल प्रोफेशनल सी के ओ इनू लेंड पहला तो ही जोड़ा या एप्रिहेंशी भी सीगे ते बहुत जादा लोका ने लई भी नहीं मैं पर्सनली नहीं ली मैं कदे भी नहीं खा दी क्योंकि मैं इदे बिल्कुल भी फेवर वेच नहीं सी इनफेक्ट में बहुत सारे प्लैटफॉर्म सुते यह भी गल रेस कीती कि इनु ना ले आ जावे एए सेफ नहीं है क्योंकि ये बारे कोई भी साड़े कोडे स्ट्रॉंग एविडेंस नहीं सीगा ये फेवर वेच ने गल कही भी सीगी वाइट हाउस ताहूं हाँ जी जी के बलकुल एविडेंस नहीं सी साड़े कोड़े तैसकार के होने नो अवाइड कीता जा रहा है पहला भी काफी हेल्सकेर वरकर ने अवाइड कीता ते होनता है नो होर लेवल ते अवाइड ही हो रही है ये दवाई तुसी किना केस दे विच्वेश रख दे हूं अब मतलब एता recovery rate तुसी ताहीं पता कार सकते हैं अगर तुसी टेस्ट बहुत stringent टेस्टिंग कीती होए कि तुसी बहुत सारे लोग टेस्ट कीते हैं उन्हा बिच्व बहुत positive आए है उन्हा बिच्व फिर तुसी कह सकते हैं जो के सिर्फ 20% आफ दा सीवियर पेशेंट ही एडमेट हुदे है उन्हा नो भी लास्ट वन वीक तो लास्ट वन वीक तो उन्हा नो टेस्ट करना शुरू कीता है उदू पहला तक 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 से फॉरन ट्रेवल ती हिस्ट्री थे पॉजिटिव कॉंटेक्ट जहां फिर हेल्थ केर वरकर्स दी ही टेस्टिंग उन्दी सीगी तक क्योंकि टेस्टिंग काठ है उदे बच फे रिकवरी रेट बहुत जादा कहना मतलब है हजे मेरे ख्याल वेच्च थोड़ा या इम्मिच्योर स्टैप है हजे सानु हो टेस्ट करना है टेस्ट करके ही ए दोस्तों बाद देना दाता निक्र मेरे को डेटा नहीं है ओ सब तो बाद केसे स्तारां सव पजबंजा के सी जड़े हो और दवादा हो गया सी एक देन देवेच जी तुसी इसनु के स्तरा देख देओ मतलब इनने लोग का दवादा होना क्योंकि दूसी जिस तरह क्या भी टेस्ट है गया नियू यॉक ने ड्राइब धूर्ण टेस्ट किते है निव्यर्जी देविच बड़े लंबे समय तो ड्राइब धूर्ण चाल रहा है तो ना टेस्ट देविच एसी गा भी अगर मैंनू लगदा है मैं से कहां जाह मैंनू खांसी हुई आ तैस्ट कर होना उत्थो एचीज भी दर्सार है अभी असी किते ना किते अनगेली एज़डी ओहों कर रहे हैं वड़े पदर दे उत्ते जासी वैसी आपनी पेट थपत पा रहे हैं अभी नहीं पार दे विच्च कि अंधने इसाब कंट्रोल दे विच्च यह नहीं हो था वैसे ही मतलब पहली कालता है जो आसी ता हजेबी इस चीज दे स्ट्रगल कर रहे हैं कि टेस्ट दी कॉस्ट की होनी चाहिए यह प्राइविट सेक्टर जो है वो कह रहे है कि नहीं पंतारी सो रुप्या ता मिनीमम है जो असी टेस्ट था लेना ही लेना है इदू कटते यह नहीं मनना सरकार ने किया कि होने नहीं इस्तेमाल ना करो क्योंकि नहीं ता एफिशेंसी नहीं है बिलकुल कारगर नहीं है ता मतलब हजेता किट से लेवल ते ही इंडिया स्ट्रगल कर रहे है किट केड़ी इस्तेमाल करिए किने दा करिए हजेता ओही चाल रहे है ओधे अलावा बैक जो है जो rich and influential हो ता अपना टेस्ट करा लेगा लेकिन गरीब आदमी अगर 4500 रुपया तुसी किसे तो लओंगे ते उसे करवेच अगर चार जी ने चार जी ने तो अलमुस्ट जो है सो नो 18000 रुपया लगेगा तो कितों लेके आएगा और नहीं कराएगा टेस्ट ते अगर जी रंदीप गलेरिया डिरेक्टर एम्स जी रंदीप गलेरिया जी यास ओनना दा एक ब्यान है भी ओनना ने कहा जड़ी अग्जेक्टली जो वर्डिंग उनने यूज कितिया स्टिक्मा अटेच्ट टू कोवर्ड कैन कॉज मोर डेट्स राइट ओना इस्ट मैंनो सारा ब्यान उनना पड़ना पया भी हां उननने क्यों लिख्या क्यों अननु करना पया क्योंकि असी इक पलेखा पाल ने अपने आप दे वेचे में नहीं जी जिस तरह बहुत सार पहल अगर आसी तेने डेकट पहला सी गल कर दिया है एच आईवी दी गल सीगी राइट ओदो कुछ सानु जान करें नहीं सीगी ओदो लोग का दे मनने जानदा सी भी नहीं जी एदे कोड़ना बैठो ठीक है शैसानु एच आईवी हो जूगी लेकन आज जड़ी है कोवर्ड न ते तर्म नू लेकि जड़ा वड़ा हो रहा भी अगर मालो सबोज करो किसे मुस्लम प्रानू हो गया जाँ पैंड नू हो गया तपर उता दासकुणा जादे कोवर्ड नाइंटीन की अंदर ने जड़ा डेंजरस है हाजी मतलब एता है गई या इंडिया दिवच की है ना क पता है मेडिया हाउसस नो पता है सब नो पता है के पhली चीज से ता है था हेलफ केर सिस्टम इनन का पूर है कि हेलफ केर सिस्टम न कोजै करने की स्केप कोटफ लबना ज़ूरी है लेकिन आज जैसी सिट्वेशन आगी है वर्ल्ड वाइड के तुसी डॉक्टर नू बली दा बक्रा नहीं बना सकते हैं लेकिन आज डॉक्टर सीगा आज दी डेट बेज तुसी डॉक्टर नू नहीं बना सकते सारे नू पता है कि फरन्ट लाइन ते काम कर रहे है आवडी जान रिस्क ते पाके काम कर रहा है उन दूसरा स्केब गोट सब तो गषय केप गोट होंदा है कि सारा था सारा ठीक रा जड़ा है ओं किसे एक कम्मुनिटी दो ते सड़ दो सड़ी पॉलिटेक्स भी चाल जान दी है ते दूज्जा सोड़ी एकाउंटिबिलिटी जीरो हो जान दिया होनों सोनों जवाब नहीं दिना होनों हो कम्मुनिटी जवाब रहेगी आप दे लेवल ते के नहीं असी नहीं बोल ले आसी कोशिदा नहीं कीता असी ता जालना ते गाली हो रही है तो सिर्फ ते सिर्फ एक ता उन्नों एक बली दे बकरे दिये तरह इस्तेमाल कीता जा रहे हैं ओदे अलावा ओदा बहुत ज्यादा कोई बड़ा रोल नहीं है इन फैक्ट जो मरकस दे जो पैसी गे तबलीगी जमात दा इशू इते बहुत दिफरेंस दी वजा ना हो कम्मिनिकेट नी कार पारे सी प्रोपरली ता इस चकर बैची ओल ये लाग रहे है का भी ये है पता नी कम्मिनिकेशन दे इशू नू ना जो है ओनू नू नेशनल इशू बनाता के बही तबलीगी जमात वाले चाजना गाल भी कर रहें जादके चाजना गाल ता करना जा सोड़ी गाल उना समझा ले बल्कुल नू नू समझा ले बल्कुल जासी समझना चौदे हो ये जा समझना चौदे हो ये चीज़ चलो लेट्स पूट इट वेए अच्छा एक चीज़ हो रहे है डॉक्टर फॉची आ ये लिग जाए फेमस परसं डॉक्टर फॉची आते होर महरांदा ते सीडिसी डिरेक्टर से दा केना एक अलमननी है वी जडी सेकंड वेवार ही है विंटर दे विच वो इस तो ज़्यादा खतरनाग हो सक दिया तुसी इस देन अड़ किना सेमतों अब जिनने भी इह इंफेक्शन सुन देया इना दा वे फॉर्म बेच ओना दे चांसेज हमेशा रहन देया इदे वेच कोई डाउट नहीं है वह आभी सकती है नहीं भी आ सकती है लेकिन हाँ इना बदिया है मतलब अमेरिका इस चीद वेच खुश किसमत है कि उनना ने अपने इंस्टिट्यूट्स नो इना डैबलब कीता है म मतलब आज जो गल डॉक्तर फॉची अपने प्रेजिडेंट दे सामने कह सक दिया इंडिया दे वेच शायद इना पॉसिबल नहीं है बहुत जिनना बोल्ड लियो हो अपने स्टैंड नो बोल सक दिया जिनना बोल्ड लियो हो मेडिकल इशूज नो चक सक दिया तो आगर उ होना चाहिए था ते मतलब तुसी देख सकते हूं के एपरिल दे बैच्छी ओहों दिसंबर दी प्रिपरेशन स्टार्ट करती है उनना ने मतलब ए ओ इंस्टिट्यूट्स ने मतलब जिनना नो असी इंस्पायर कर दिया जा असी अपने इंस्टिट्यूट्स नो वैसा एसे दा तेवे इसे चीज नो त्यांच राख दे हुए मैं भी एक्सपेक्टेड सी गा कि शायद इंडिया दे बैच भी इंडिया दे इंस्टिट्यूट्स भी इस तरीके दी गल बोल सकन के भई एस टाइम साधी ए सिच्वेशन है ए सिच्वेशन ऐसी एग्गे जाके हो स कई बरी इदा भी होंदा कि एक बरी वायरस आया हो तो बहुत दुबारा कदे हुए ही नहीं ता यह बड़ा अनप्रेडिक्टेबल जी आएदा पैटर्न होंदा है कई बरी एह होंदा है जिम्होंने इदा मॉटलिटी बहुत काट पिछली बार आले सार्स दी मॉटलिटी इदा रावर्नाइब्ड- cycles बहुत जादा सी एक कंटेजियास जाधा है मतल घाएदू लोकान इंफेक्ट करता है ता हो सकता है केकट इम्यून हो जानगे हरड इम्मुनिटी डैबलब हो जाएगी हर्ड इम्मूनिटी एक बार डैबलब हो जाए हर्ड मतलब यह हुनदा है कि अगर चारां बिच्चों अगर दो नो भी इंफेक्षन हो गया तो उन्ह넌ने इन्म्यूनिटी डेवलरब कर ली तो बाकी दो नुटी इंफेक्षन न होना खत्रा खत्रा खत्म हो जाता हैं सब्सक्राइब बाखी 40 पर संट अपने अपी सेफ हो जान्य हैं मतलब है है अध्यवीनिटी डेफलप होगी तो हो सकता है कि दुबारा कदे इंफेक्शन है आई ना पाफ़टी डर साब तुसी कुई हो रेकमेंडेशन करनी चोने अकीर देवेच रेकमेंडेशन मतलब वही ह है कि इस टाइम ते बिल्कुल भी अफवामा दे पिछे ना पवो सिर्फ कोई एक अपना पर्टिकलर तुसी बहुत लखी हो यूएस से दे लोग के सुनों रोज-्रोज जो है प्रेस कॉंफरेंस सब्सक्राइब एक प्रेजिदेन्ट नालनल हेल्थ एक्सपर्ट सुन देया और ते जो गायेड लाइन जांगो सोशल डिस्टेंसिंग, छे फोट दी दूरी बना के रखो, दूसरी चीज़, फ्रीक्वेंट हैंड वाशिंग, हाथ बार बार तो उदे रहो, किसे भी अगर सर्फेस नो टच कीता है, खान तो पहला, मुह नहीं लेके जान तो पहला, हाथ चाजना तो वो, ते तीसरी आपने मुह नो टाक के रखो, ए तैना चीज़ बहुत इंपोर्टन नहीं थे, चौथी चीज़ अपना के अफवामा तो दूर रहो, एक के रिलाइबल सोर्स कोई इंफोर्मेशन दी, कोई रिलाइबल चैनल जो है, ओनों तुसी फाल लो, ओदे बच देख लो, एकवरी, देन देवेच एकवरी न्यूस देख ली, ओदे अलावा अपना गुड़ फूड, एक्सेसाइज, गुड़ स्लीप, एंड ओतो बाद आपनी कोई होर क्रियेटिव एक्टिविटी चाहे हो सोडे, म्यूजिक सौनना चाहों, तोसी जा डांस बेच इंट्रस्टेड हों, जा इनना समा साथ लेकड़े, आसी थोड़े बहुत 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 तानवादी हैं, ते मेरा ख्याल जड़े, दर्शक देखन वाड़े ने, ओनले भी काफी जड़ी एंफर्मेशन आया है, काफी जानकारी पर पूर होवेगी, ते दोस्तों, अगले बार आसी फिर कोशिश करा अगे किसे नमी जानकारी देनाड, डॉक्टर साब देनाड, डॉक्टर हरजी सिंग्जी पट्टी और देनाड का पकते दोबरा फिर मुलाकात करांगे, डॉक्टर साब थोड़ा बहुत बहुत तानवाद, तानवाद जी,